Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 4.2 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। Illustrate if possible each one of the following with a rough diagram. ये ए बी सी में तीन पार्ट दे रखे हैं आपको, इन्हें इलस्ट्रेट कीजिए, समझाइए अगर पॉसिबल है तो। ए पार्ट देखिए, रफ फिगर बना के आपको समझाना है। अ क्लोज्ड कर्व, एक बंद कर्व बनाना है, that is not a polygon, और वो पॉलीगन भी नहीं होना चाहिए। देखिए पॉलीगन नहीं होना चाहिए, इस बात का ये मतलब है कि उसके अंदर सारी की सारी लाइंस स्ट्रेट ना हो और वो क्लोज्ड होना चाहिए, इसका मतलब ये कि वो बंद भी होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे कि एक क्लोज्ड कर्व बना देंगे और उसको पॉलीगन नहीं बनने देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ले लेता हूँ, ये मैंने गोल ले लिया और फिर ये मैंने एक स्ट्रेट ले लिया और फिर ये गोल पार्ट कर दिया इस तरह से। अभी क्या है ये कि ये क्लोज्ड कर्व तो है लेकिन ये पॉलीगन नहीं है। पॉलीगन ये तब बोला जाता जब इसकी सारी की सारी जो साइड्स है ना वो पूरी तरह से ये जो लाइन है बिल्कुल स्ट्रेट होती। तो क्लोज तो मैंने इसे कर दिया है और क्योंकि इसके अंदर मैंने थोड़ी गोलाई पार्ट का भी यूज़ कर लिया है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइंस मैंने नहीं बनने दी हैं, तो ये एक पॉलीगन भी नहीं बना है। तो ये मैंने ए पार्ट का एक एग्जाम्पल दे दिया। ये क्लोज्ड भी है, क्लोज्ड कर्व है ये, और ये पॉलीगन भी नहीं है। बी पार्ट देखिए, बी के अंदर कहता है एन ओपन कर्व, एक ओपन कर्व बनाइए, यानी खुला होना चाहिए वो, made up of entirely of line segments, और वो पूरी तरह से लाइन सेगमेंट से मिलके बनना चाहिए। तो ये बनाना तो बहुत आसान है, मुझे बस लाइन का यूज करना है। ऐसे ये मैंने पूरा पूरा लाइंस का यूज कर लिया, इसमें मैंने कहीं भी गोल नहीं होने दिया इस तरह से, जैसे गोल होता है ना इस तरह नहीं होने दिया। ये भी लाइन सेगमेंट, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, और ये ओपन भी है, ये बिल्कुल खुला पड़ा है, यहाँ से कोई भी अंदर घुस सकता है, यहाँ से घुस सकता है। तो ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जो ओपन कर्व है और जो पूरा का पूरा लाइन सेगमेंट से मिलके बना हुआ है। आपकी फिगर मेरे से बहुत अलग हो सकती है, कितनी भी फिगर कैसी भी बन सकती है, ऐसा कोई रूल नहीं है। आप कुछ और भी बना सकते हैं, ऐसे बना सकते हैं, ऐसे कुछ भी, बस वो लाइन सेगमेंट से मिलके बनना चाहिए, लाइंस दिखनी चाहिए उसमें सीधी सीधी, बिल्कुल सीधी लाइन, और वो ओपन होना चाहिए, उसकी बाउंड्री क्लोज नहीं होनी चाहिए। सी पार्ट देखिए, अब पॉलीगन विद टू साइड्स, एक ऐसा पॉलीगन बना दीजिए जिसमें दो साइड हो, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। क्यों? पॉलीगन एक क्लोज्ड फिगर होती है और पूरी की पूरी वो लाइन सेगमेंट से मिलके बनती है। सबसे कम साइड वाला जो पॉलीगन होता है ना वो ट्रायंगल होता है, यानी कि तीन साइड होती हैं इसके अंदर, कम से कम तीन साइड्स का होना ज़रूरी है, तब जाके वो बंद होंगी, और जब बंद होंगी तभी उसको हम पॉलीगन बोल सकते हैं। अगर हम ट्राई करते हैं, दो साइड्स कैसे भी ले लो आप, एक दो ऐसे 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 ऐसे, मतलब दो साइड से आप फिगर को बंद कर ही नहीं सकते। दो साइड से तो एंगल बनता है, दो साइड से कभी भी पॉलीगन नहीं बन सकता। तो इसका आंसर होगा नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल ही नहीं है, हम दो साइड से पॉलीगन बना ही नहीं सकते। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।